तो देश और दुने के तबाम बड़ी खबरे आपको दिखाएंगे लेकिन सबसे पहले नज़र डालेते हैं ताबर तोड़ पचास पर जमु कश्मीर के डीजी जेल हेमंद कुमार लोहिया की हत्या वारदात के बाद फरार नौकर पर हत्या का शक पुलिस मामले की जाच मजुटी डीजी जेल के हत्या से मचा अड़कम आरोपी के तलाश में रामबन और उधमपुट छापे मारी जवारी पुलिस टीम को पहाड़ी इलाके में यासीर का लोकेशन मिला बीजी जेल हेमंध कुमार लोहिया की हत्या मामले में आतं की कनेक्शन का दावा आतं की संगटन पी एएफफ में लोहिया की हत्या की जिमिदारी भी ली जमू कश्मीर पुलिस की टीमें उद्यवाला के करीब के अलाकों में सर्च ऑपरेशन कर रही है पूरे अलाके के CCTV पुटेज को पुलिस की टीमें खंगाल रही है ग्रहम अंत्रा मिच्छा के जमू कश्मीर दौरे का दूसरा दिन आज राज़ोरी की जनसवा में राज़े के पहड़ी समुदाय को SP स्टेटस देने की कर सकते हैं गोश्रा मतब वैश्णो देवी के भी करेंगे दर्शन जमू कश्मीर के राज़ोरी में एक ग्रहम मंत्री की रैली को लेकर सुरक्षा के करें इंतजामात एलोसी से लेकर शेहर तक सभी रास्ते सील बिना सुरक्षा पास के किसी को भी शेहर में जाने की इज्वाज़त नहीं दो दिन के उत्राकंड दौरे पर देहरादून पहुचेंगे रक्षा मंत्री राज़शनात सेंग सेना के जवानों के साथ मनाएंगे दर्शेरा नाशनल हेराल केस में तेलंगाना कॉंग्रेस के पाच नहिताओ को ईडी ने पूच ताच के लिए बुलाया यंग इंडिया को डोनेशन देने का मामला डोनेशन मिलने के समय सोनिया और राहुल थे यंग इंडिया के डारेक्टर प्रतिबंद लगाने के बाद पहली गिरफतार दिल्य पुलिस ने यूए पीए के तैट चार सदस्यों को किया गिरफतार यूपी के बहरायच से भी तीन लोगों को हिरासत में लिया गया फरार गैंग्स्टर दीपक टीनों के खिलाब पुलिस ने लोकाउट नोटस ज्वारी किया विदेश भागने की आश्रम का तूत्रों के मुताबिक गैंग्स्टर गोल्डी बरार के संपर्क में है दीपक सीवियाई ने दिली के आईजवाई एरपोर्ट से एक रश्यन नागरी को गिरफतार किया देश छोड़कर भागने के फिराख में एरपोर्ट पहुचा था जेई 2021 परिक्षा गोटाले का मुख्या रोपी है दिली दंगे का आरोपी यूपी के अलिगण से गिरफतार किया गया दिली पुलिस ने इस्थानिय पुलिस को बिना बताय अक्शन लिया गुच्रात के दुआरका और पोरबंदर में अती क्रमण के खिलाफ अभियान से माफियाओं में हड़कम मच गया सरकारी जमीनों पर अवैद निर्मान को किया ज़ारे द्वस्त फिल्म आदेपुरुष के टीजर में रावन के किरदार में देखे स्याफवली खान के लुक पर विवाद ज़ारी हिंदू महासभा ने बता इस्लामिक आतंकवादी तो बीजेपी ने तिहास के साथ खिलवाड करने का लगाया प्रियागराज के लाबाद सेंट्रल उनिवरस्टी के चात्रों ने दुर्गा पूजा मेले में निकाला जुलूस नारेबाजी कर फीस बढ़ाने का विरोध किया 29 दिनों से आमरण अंशन पर हैं चात्र गुजवात के खेडा में दूसरे समुदाय ने गरबा खेल रहे लोगों पर पत्राव किया 6-7 लोग जकली हुए कई गाड़ियों के शीशे भी तूटे माराश के नासिक में नवरात रुमेले में आपस में भीड़ी लड़किया मामुली कहा सुनी पर पढ़ा विवाद जमकर मारपीट हुई जारकन के गिरिडी में मादुर्गा पर आपत्ती जनक टिपड़ी से गाउं वालों में आक्रोश पोलिस ने दो लड़कों को गिरफतार किया यूपे के मैनपूरी में दो पक्षो में जमकर चली लाटियां और लात गूसों की बरसात हुई मारपीट का वीडियो वाइरल पुलिस एजी टीवी की मरत से घटना की जुआज कर रही है राजिस्तान के बिलवाड़ा में एक प्राइवेट ऑस्पिटल में लड़के की मौत पर हंगामा हुआ गुसाए लोगों ने अस्पताल में जमकर तोड़ फोड की परिवार ने अस्पताल के बाहर शव रखकर प्रदर्शन किया मुंबई एरपोर्ट पर कस्टम विभा की बड़ी कारवाई एथियोपिया एरलाइन्स के फ्लाइट के आप पेसेंजर से करीब 10 करोड की कोकीन बरामत की गई आंधर प्रदेश के अनंदपूर में पूलिस कॉंस्टेबल का प्रदर्शन सरकार के खिलाफ निकाली साइकिल रैली राजिस्तान के अलवर में दिव्यांग से दुशकर्म पूलिस ने केस दर्जकर आरोपी को गिरफतार किया राजिस्तान के बिकानेर में एक लड़के का हाई वोल्टेज ड्रामा हाथ में तूटी बोतल और इट लेकर दुकान के छट पर चढ़ा आत्मात्या करने की जिद्गी यूपे के प्रियागराज में सिर फिर आदमी ट्रेन के इंजन पर चढ़ करी 20 मिनट पक मनमानी करता रहा काफी मशक्कत के बाद कुछ लोगों ने इंजन पर चढ़ कर उसे उतारा पूने के चांदरी चौक में ब्रिज गिराने के बाद चटानों को हटाने के लिए दो और ब्लास्ट किये गए चटानों की वज़े से पूने बैंक दूर हाईवे पर लग रहा था जैम यूपे के हर दोई में सड़क हादसे में कब बैंक कर्मी की मौत हो गई टायर फटने से डिवाइडर से टकराया तेज रफतार कार घटना का सिस्टीवी पुटेज भी आये सामने माराश के चंदरपूर में तीन मंजिलाए के मारत भरभरा कर गिर पड़ी इस हादसे के चपेट में आने से दो महलाए घायर हो गई यूपी के टावा में एक बड़ा हादसा हो गया मिट्टी का टीला डैने से चार बच्चे दब गए जिनमें तीन बच्चों की मौत हो गई यूपी के लखनों में एक घर में खाना बनाते समय से लेंडर फट गया हादसे में के वेफ्टी की मौत हो गई जबकि कई लोग इसमें खायत हो गई ईटावा में राम diabetic पंड़ाल में अचानक भीशन आंग लगई आंग से राम बनीबा परिसर में अफरा तफरी मझ गई बिजली के शॉट सरकिट से लगी आंग योपे के मिर्जापुर में दुरका पूजा पंडाल के बाहर लगे मिसाई के मॉडल में लगी आंग पंडाल में मची अफरा तफडी कडी मश्रक्कत कर आग पर काबू पाया गया महराज के कल्यान में एक बव मंजिला इमारत में आग से अड़कम मच क्या तीसरी मंजिल पर रहने वाली लोगों ने साड़ी के साहरे दूसरी मंजिल कर पर पहुच कर अपनी जान बचाई राजसान के उदैपुर में दस स्वीट के मगरमच की देश्ट वनवभागने की अरस्कियों वापस पानी में छोड़ा मुलायम सिंग्यादव के सेहत में सुधार गुरुग्राम के मिदानता अस्पताल में आईसियो में भरती हैं अखिलेश उसमित परिवार के कई सदस्य अस्पताल में मौजू नवरात्री के आकर दिन आज देशमर में महा नवमी की धूम मंदिरों में श्रद्धालों की भारी भीड मादुर्गा कली आशिरवार मा नवमी पर गुरकपुर के गुरकश्पीट में सीम योगी आदितनात ने किया कन्या पूजन श्रद्धालों को खिलाया खाना विज़र दश्मी के शोभा यात्रा भी निकालेंगे CM योगी आधितनाथ ने नवरात्र पर सबको धी शुब कामराय बोले मात्रशक्ती के सम्मान से जुड़ा महत्पूर पर्व तियोहार के जरिये लोग मात्रशक्ती को सम्मान देते हैं मुंबई के नस्दीक ठाने में लोकाल ट्रेन में एक दिन पहले मनाय गया तर्शेरा ट्रेन को गुबारे और फूलो की मालाव से सजाया गया मैला यात्रों ने प्लाटफॉम पर किया गर्वा गुजरात के सूरत में महाश्टमी पर हजारों लोग महारती में शामिल हुए उमिया धाम मंदिर में आरती के दियों से पूरा मंदिर परिसर जगमगा उठा दुबाई में आज होगा हिंदू मंदिर का भव्या उठगाट अन यूएई और भारतिय राज़तू समित कई अधिकारी होंगे शामिल उत्राखंड के धार्चुला में बदला मौसम कमेजास चीन सीमा से लगे दार्मा घाटी में बर्फबारी हुई मस्ती करते नजर आए सेलानी देश में पिशले 24 गंटे में कोरोना के 1900 नहीं मामले आए सामने देश में कोविट के 34,000 सदी अधिक आक्टिव केस आतंकवाद के मुद्धे पार पाकिस्तान हुआ बेनकाब कश्मीरियों ने सीमा पार आतंकवाद के मुद्धे पार UNHRC में अपनी आप बीती सुना कर पाकिस्तान की पोल खोई परमाणू हमले के धमकी के बाद यूक्रेन जुद पर और सक्त हुए पुतीन के तेवर रूस की नुक्लियर फोर्स ट्रेन के जरिये यूक्रेन की सीमा की तरफ रवाना होने का दावा रूसी रक्षा मंतुराले का बड़ा दावा रूसी सेना ने यूक्रेनी कब्जे वाले कई शेत्रों को तभा किया सेन्य वानों को नुकसान पहुचाया एरान में हिजाब के खिलाब बढ़ते विरोध प्रदर्शन के बीच खुले आम फारिंग सेक्यॉरिटी फोर्सेस के जवान ने लोगों को डराने की कोशिच की अब तक 92 से जादा लोगों की मौफ़ोच चुकी है एरान की राज़ाली तेहरान में मैलाओ का प्रदर्शन जारी मैलाओ ने कहा हम अब इस्लामिक गंतंत्र और नहीं चाहते स्लॉरिडा के ओर्लेंडो में तूफान से तबाही बढ़ते जलस्तर के बीच फसी एक मैला रेस्क्यू टीम ने सुरक्षित बहा निकाला और T20 World Cup 2022 से पहले टीम इंडिया को बड़ा छटका तेज के इंदबाज जस्प्रीद बुम्रा टूनामेंट से बाहर बीची साई ने पीट की चोट का दिया हवाला झालो